एवरीवन, फिर से आपका एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। पिछले दो क्लास में हम लोगों ने देखा अनुच्छेद के बारे में, अनुच्छेद का ट्रिक देखा, बहुत सारा इम्पोर्टेंट। अब उससे रिलेटेड एग्ज़ाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन को देखेंगे जो बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो का pdf मैंने टेलीग्राम ग्रुप में दे दिया है, तो लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप वहां से ज्वाइन हो सकते हैं। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो इसमें देखेंगे पहला क्वेश्चन, किस अनुच्छेद के द्वारा संसद की संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा बी 108। क्या हो जाएगा? बी 108 में। दूसरा क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक को परिभाषा, धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? कि इसका आंसर हो जाएगा सी 110। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन ये कहता है, भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा कि प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार, पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार, यह कथन किस अनुच्छेद से संबंधित है? मतलब यह किस अनुच्छेद में दिया गया है? यह दिया गया है 48 अनुच्छेद। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा लोक सेवाओं को संरक्षण प्रदान किया गया है? लोक सेवाओं को संरक्षण प्रदान दिया किया गया है, तो ये किया गया है 311। अगला देखेंगे पांचवा क्वेश्चन, केंद्र सरकार केंद्र राज्य के प्रशासनिक संबंध में संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? केंद्र सरकार यानी केंद्र का जो, केंद्र में जो राज्य सरकार के प्रशासनिक संबंध का जो होगा वर्णन, वो संविधान के किस अनुच्छेद में है? ये हो जाएगा ए 256 से 263। छठा क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्य की मतलब व्याख्या की गई है, मौलिक कर्तव्य की चर्चा की गई है? तो ये हो जाएगा बी 51 का ए। हम लोग इसका ट्रिक से पढ़ चुके हैं। सातवां क्वेश्चन देखेंगे, किस अनुच्छेद के अंतर्गत प्रत्येक राज्य, प्रत्येक राज्य में मातृभाषा का प्रसार एवं अनुदेश प्राथमिक शिक्षा में लागू होगा? यह कितना अनुच्छेद में है? ये है 50 का ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी भाषा को विकास के निर्देश के रूप में देखा गया है, देखा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी 151। इसका आंसर हो जाएगा 151। नौवां क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य सरकार को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है? तो इसका तो हो जाएगा अनुच्छेद 40। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा को भंग कर सकता है? इसका आंसर हो जाएगा 85।
चलिए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान संशोधन की प्रक्रिया लिया गया? ऑप्शन ए तीन सौ बावन है, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ, तीन सौ पचपन। ये टाइपिंग मिस्टेक है, इसका आंसर होगा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। बारहवां क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा करता है? राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा कब करता है? तीन सौ बावन, बिल्कुल सही है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग का गठन किया जाता है? वित्त आयोग ये होगा दो सौ अस्सी। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का संबंध किससे है? किससे? ये है राष्ट्रपति शासन से, जब किसी राज्य में लगाया जाता है। संविधान सभा के द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद तथा अनुसूचियां था? जब मतलब जब संविधान बना था उस समय में कितने अनुच्छेद एवं अनुसूची था? तो ये कितना था? ये था तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूची। अगला क्वेश्चन है सोलहवां, वर्तमान समय में भारतीय संविधान की गणना की दृष्टि से मतलब अभी कितना है अनुच्छेद और अनुसूची? तो अभी कितना है? अभी है चार सौ अड़तालीस अनुच्छेद और बारह अनुसूची। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, सत्रहवां क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यता को निर्धारित करता है? इसका ट्रिक के माध्यम से हम लोग देखे थे। इसका अनुच्छेद कितना हो जाएगा? संतावन। निम्न में से किसको हटाने का प्रावधान संविधान में नहीं है? यह हो जाएगा गवर्नर, राज्यपाल। उन्नीसवां क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय न्यायाधीश पर महाभियोग चलाने का प्रावधान दिया गया यानी है? यह हो जाएगा सी एक सौ चौबीस। किस अनुच्छेद के तहत केंद्र सरकार राज्य सरकार को निर्देश दे सकती है? कोई भी कार्य करने के लिए या गलत कर रहा है या सही कर रहा है उसको निर्देश दे सकता है। ये हो जाएगा अनुच्छेद दो सौ छप्पन। इक्कीसवां क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, किस अनुच्छेद के अंतर्गत अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किया गया? अंतर्राज्यीय परिषद ये हो जाएगा दो सौ तिरसठ और वित्त आयोग रहेगा तो दो सौ अस्सी। भारतीय संविधान में संशोधन किस धारा के अनुसार होता है? ये होता है तीन सौ अड़सठ के तहत। तेईसवां क्वेश्चन देखेंगे, संविधान में संशोधन कितने प्रकार से कर सकते हैं? ये होता है तीन प्रकार से। सबसे पहले किया जाता है संसद में।
संविधान के संशोधन में प्रथम संशोधन कब हुआ था? यानी संविधान का जो संशोधन था, पहला संशोधन कब हुआ था? ये हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में, ये हुआ था भूमि से रिलेटेड अधिग्रहण में हुआ था। पच्चीसवां क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, संविधान के प्रस्तावना का कितनी बार संशोधन किया गया है? ये किया गया मात्र एक बार, ठीक है, उन्नीस सौ छिहत्तर में।
वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें।